हेलो फ्रेंड, मैं हूँ नीलम और स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ सूरन की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक पाव के करीब सूरन ले लिया है। तो सबसे पहले हम इसे छीलेंगे। तो छीलने से पहले फ्रेंड हाथों को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लें, क्योंकि इसमें से जो पानी निकलता है छीलने के दौरान या काटने के दौरान, तो उससे हाथों में ईचिंग होने लगती है। बहुत लोग के स्किन बहुत सेंसिटिव होता है, तो ऐसे लोग या तो हाथों में प्लास्टिक लगा के छीलें या ग्लव्स जो आता है उसे पहन के आप इसे छील सकते हैं। तो ये जो चूँकि ये बहुत बड़ा होता है और इसे काट के ही रखना होता है या फिर काट के मिलता है, तो ये जो काटा हुआ हिस्सा होता है वो ब्लैक हो जाता है। तो इसको हम इस तरह से चाकू की मदद से अच्छे से धीरे-धीरे छील लेंगे। इसे हम कुछ लोग ओल भी कहते हैं और इसे हम इंग्लिश में एलिफेंट फुट के नाम से भी जानते हैं। और दिवाली के समय तो ये सबके घरों में बनता है, तो आप इस दिवाली में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरह से मैंने इस सूरन को अच्छे से छील लिया है और अब हम इसका मनचाहा टुकड़ा करेंगे। तो टुकड़े बहुत ज़्यादा ना बड़े करना है ना छोटा करना है, तो हम इसे मीडियम साइज़ में काट लेंगे। काटने के समय विशेष सावधानी रखनी चाहिए क्योंकि थोड़ा सा ये हार्ड होता है और काटने में दिक्कत होती है, तो सावधानी से इसे हम इसे कट कर लेंगे। अब हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने सभी को काट लिया है। अब हम इसे जल्दी से वॉश कर लेते हैं। तो इसको हम अच्छे से धो लेंगे। तो धोने के बाद कम से कम इसे दो या तीन पानी कम से कम धोएं इसे। तो चलिए इसके लिए हमने जो मसाले लिए हैं, तो मैंने दो प्याज काट लिया है, दालचीनी, अदरक, लहसुन, सूखी मिर्च, तेज़पत्ता, जावित्री, लौंग, सहजीरा और दालचीनी, बड़ी इलायची मैंने ले लिया और एक टमाटर मैंने काट के ले लिया है। तो अभी कुकर गर्म हो गया है और इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच के करीब सरसों का तेल। तो तेल से बिल्कुल जब धुआँ निकलने लगे तब हम इसमें ये सूरन के कटे हुए पीसेज इसमें डाल के इसे फ्राई करेंगे। तो हम इसे हल्का ही फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे।
एक हल्की सी कोटिंग आ जाए, इसके ऊपर बस उतना ही फ्राई करना है। तो देखिए हम इसे इतना फ्राई करेंगे, इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। तो अब हम इसे ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। ये पोस्ता दाना और ये हमने ले लिया है। इसे अब हम तेल में डाल के इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। तो जो तेल इसमें बचा हुआ है, एक चम्मच के करीब हम इसमें और ऑयल डालेंगे और इसमें हम अपने सभी खड़े सूखे मसाले डाल देंगे। इसमें मैंने डाल दिया लहसुन, अदरक और हल्का सा हम इसे भून लेंगे ताकि इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो देखिए अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्च और इसके बाद ही हम डाल देंगे इसमें कटे हुए प्याज। तो ये दो प्याज है जिसको मैंने ऐसे छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। आप इसे लंबे भी काट सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हम इसे पीस के इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाएँगे। तो प्याज हमारा हल्का भुन गया है और अब हम इसी बीच डाल देंगे टमाटर और मिला दें इसे अच्छे से। और देखिए प्याज और टमाटर भुन गया है और हम इसे इतना भुनेंगे और इसके बाद से अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए इसे थोड़ी देर रख देंगे। तो थोड़ी देर हम इसे ठंडा होने देंगे। इसके बाद से मिक्सी जार में डाल के हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए प्याज टमाटर हमारे ठंडे हो गए हैं तो हमने इसे मिक्सी जार में डाल दिया और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच के से भी थोड़ा सा कम जीरा पाउडर जो हमने मसाले में नहीं डाला था वो हम मिक्सी जार में डाल देंगे। और इसी के साथ ही हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस के पीस लिया है। तो अब हम उसी कुकर में एक चम्मच करीब और तेल डालेंगे और इसमें गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर। और अब हम इसमें डाल देंगे ये पिसे हुए मसाले। और इसे अच्छे से हम मिलाते हुए अच्छे से हम इसे भून लेंगे। तो थोड़ी थोड़ी देर पे इसे हम ढक ढक के बीच बीच में स्टर करते हुए अच्छे से भून लेंगे। ये लाल मिर्च है जो हमने मसाले में डाला था तो ज़्यादा तीखा ना हो जाए इसलिए मैंने इसे नहीं पीसा और इसको मैं इसमें ऐसे खड़े ही डाल रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। और इसे चलाते हुए अच्छे से हम इसे भून लेंगे। देखिए मसालों का कलर चेंज हो गया है और मसाले हमारे अच्छे से भून गए हैं। देखिए मसाले हमारे इकट्ठे हो रहे हैं, यानी कि मसाला अच्छे से भून गया है। तो अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डालेंगे, लेकिन सबसे पहले अब हम इसमें डालेंगे ये फ्राई किए हुए सूरन के पीसेज। और इसे भी हम इन मसालों के साथ अच्छे से मिलाते हुए भुनेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो आपको जितनी ग्रेवी रखनी हो आप उतना पानी इसमें ऐड कर दें। और अब हम कुकर बंद करेंगे और इसको प्रेशर में लगभग दस मिनट तक पकाएँगे। और अगर आप विसिल के साथ इसे पकाना चाहते हैं तो दो विसिल आने तक इसे पका लें। तो देखिए दस मिनट पकाने के बाद थोड़ी देर तक मैंने कुकर को छोड़ दिया था ऐसे तो अपने आप से प्रेशर निकल गया। और ये देखिए दस मिनट के बाद हमारा सूरन की सब्ज़ी का कलर कुछ कुछ ऐसा दिखेगा। तो सबसे पहले हम इसे चेक कर लेते हैं कि ये सूरन पक गया है कि नहीं। तो ये देखिए बहुत सॉफ्ट तरीके से ये गल गया, बहुत सॉफ्ट हुआ है ये। देखिए बहुत ईजिली कट जा रहा है। इसे मैश करके देखते हैं। ये बहुत अच्छे से गल गया है और हमारी सूरन की सब्ज़ी बनके तैयार है। तो हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं।
ये देखिए, सूरन की मज़ेदार लजीज सब्जी बनके तैयार है। आप भी इस दिवाली अपने घर में इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाएं, सब तारीफ़ कर कर के खाएंगे। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।